कानून का राज नहीं रह गया है, यह एक राक्षस राज है। और देखिए, दुर्भाग्य है बिहार का कि एक राज्य का मुख्यमंत्री अपने आँख के इलाज के लिए बिहार से बाहर जाता हो।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Dinman Times में आपके साथ रणधीरा। आज लोजपा कार्यालय में स्थापना दिवस मनाने की तैयारी चल रही है और इस स्थापना दिवस को लेकर हाई लेवल बैठक चल रही है। यह बैठक क्या कुछ है सर, किस तरह की संदेश देने की कोशिश हो रही है?
देखिए, हम लोग के जो भी कार्यकर्ता, जिलाध्यक्ष, पूर्व प्रत्याशी पूरे बिहार भर में हैं, उनकी एक महत्वपूर्ण बैठक हमारे Lok Janshakti Party रामविलास के प्रदेश अध्यक्ष आदरणीय राजू तिवारी जी ले रहे हैं और एक रणनीति बन रही है कि किस तरीके से बापू सभागार में अपनी अपनी उपस्थिति को दर्ज कराया जाए, तो इसी पे महत्वपूर्ण चर्चा हो रही है।
और सर, कृषि कानून को लेकर के कल प्रधानमंत्री ने घोषणा किया कि तीनों कानून को रद्द कर दिए जाएंगे। क्या लगता है आपकी पार्टी को कि प्रधानमंत्री का फैसला काफ़ी लेट रहा या फिर सही समय पर?
देखिए, बहुत पहले हो जाना चाहिए था। बहुत सारे किसान बॉर्डर पे अपनी जान गंवा चुके हैं, तो हमारी Lok Janshakti Party रामविलास की मांग भी है कि वैसे किसान भाइयों को चिन्हित किया जाए जो वहाँ पे अपनी जान को गंवा दिए हैं, और सरकार घोषणा करे कि कितना आंकड़ा है जिनकी जानें वहाँ पे ठंड के वजह से, बारिश में और कई कारणों से हुई हैं, और उनको उचित मुआवजा केंद्र सरकार दे। यह देश हित में है फैसला। जिस तरीके से माननीय प्रधानमंत्री जी ने तीनों कानून को वापस लिया है, यह देश हित में है और किसान भाइयों में पूरे देश भर में हम लोग का एक सौहार्द बनेगा। तो बहुत पहले यह हो जाना चाहिए था। किसानों से बातचीत करके ही कोई निर्णय किसानों के बारे में करना चाहिए केंद्र सरकार को। वैसे हम लोग इस फैसले का स्वागत करते हैं, Lok Janshakti Party रामविलास इसकी स्वागत करती है, लेकिन जो लोग अपना जान गंवाए हैं उनको मुआवजा मिलना चाहिए।
लेकिन बिहार के कृषि मंत्री ने कहा है कि दुर्भाग्यपूर्ण है कि प्रधानमंत्री ने घोषणा की कि इस कानून को रद्द करने की, फिर वापस इस कानून को लाया जाएगा। इस पर क्या प्रतिक्रिया?
देखिए, यहाँ के कृषि मंत्री को कुछ पता नहीं है। उनको तो पहले इस पे जवाब देना चाहिए कि बिहार में जहरीली शराब मिल कहाँ से रही है। समीक्षा बैठक में बैठे थे ना, सात घंटा, आखिर क्या निर्णय लिए? हर जिले में मिल रही है, और जिले में मिल रही है तो किसी भी वरीय पदाधिकारी पे एक्शन हुआ क्या? कितने डीएम पे एक्शन हो गया, कितने एसपी पे एक्शन हो गया? राज्य सरकार इसको बताए ना। दफादार चौकीदार एक साधारण कर्मचारी को अगर आप दंडित करेंगे तो ऊपर तक कैसे मैसेज जाएगा? और यह इतना बड़ा इकोनॉमिक खड़ी हो गई है अवैध शराब का, तो ये तो माननीय मुख्यमंत्री जी के कैबिनेट के लोग इसमें संलिप्त हैं। अभी आपराधिक घटना का आरोप तो लगा ना एक मंत्री महोदया पे, तो माननीय मुख्यमंत्री जी क्या उनका पावर को सीज कर लिए?
तो देखिए, माननीय मुख्यमंत्री जी 16 साल से बिहार के विकास का पहिया जो है उसको रोके हुए हैं। अब आपके बगल के राज्य को देख लीजिए, वहाँ पूर्वांचल एक्सप्रेसवे जैसी सड़क का निर्माण हो रहा है, उद्घाटन हो रहा है और पिछले 16 साल से माननीय मुख्यमंत्री जी कोई भी ऐसा एक्सप्रेसवे को नहीं बना पाए हैं जो पटना को जोड़े किसी अन्य राज्य से, शहर से। जहरीली शराब मिल ही रही है, बालिका गृह जैसा कांड यहाँ पर हो रहा है। यहाँ पे पथ निर्माण और पुल निर्माण विभाग के इंजीनियर के घर पे नोट गिनने की मशीन आती है और मगध यूनिवर्सिटी के कुलपति के घर बहुत सारे पैसे पकड़े जाते हैं। तो राज्य सरकार किस चीज़ पे अंकुश लगाई है? यहाँ तो लूट मचा हुआ है। देखिए, शासन प्रशासन अब जो है अफसरों के हाथ में चला गया है, पॉलिटिकल पार्टी के हाथ में बिहार सरकार अब नहीं है, अब इसको हैंडल अफसर कर रहे हैं। तो राज्य सरकार माननीय मुख्यमंत्री जी को बताना चाहिए किस तरीके से वह अभद्र शब्दों का प्रयोग करते हैं हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय Chirag Paswan जी के लिए। किसी राज्य के मुख्यमंत्री जी को इन शब्दों के प्रयोग से बचना चाहिए। वह भी एक सांसद और किसी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष के लिए ऐसे शब्दों का माननीय मुख्यमंत्री जी को नहीं बोलना चाहिए। और देखिए, दुर्भाग्य है बिहार का कि एक राज्य का मुख्यमंत्री अपने आँख के इलाज के लिए बिहार से बाहर जाता हो। तो यहाँ तेरह करोड़ की आबादी है, अगर माननीय मुख्यमंत्री जी बहुत अच्छा अगर यहाँ स्वास्थ्य विभाग व्यवस्था किए हुए हैं तो यही इलाज कराना चाहिए था। और इसका हवाला झूठ भी कितना बोल रहे हैं माननीय मुख्यमंत्री जी कि हमारे व्यक्तिगत संबंध एम्स में है, पटना भी एम्स है, आप क्यों नहीं यहाँ कराएं? तो देखिए, यहाँ पर हर चीज़, हर व्यवस्था ध्वस्त हो चुकी है। अब यहाँ पर कानून का राज नहीं रह गया है, यह एक राक्षस राज है और इसी से मुक्ति दिलाने के लिए हमारे नेता और आदरणीय Chirag Paswan जी रात दिन अथक मेहनत और प्रयास कर रहे हैं, आशीर्वाद यात्रा कर रहे हैं और बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के माध्यम से हम लोग बदलाव लाने का भरपूर प्रयास कर रहे हैं।
तो सुना आपने किस तरीके से इन्होंने कहा कि पार्टी का आयोजन तो हो ही रहा है, लेकिन राष्ट्रीय अध्यक्ष की कोशिश है कि जो बिहार में एक अलग से शासन लागू है, यहाँ पे अफसरों की चलती है, पॉलिटिकल नेताओं या फिर किसी पार्टी की नहीं सुनी जाती है, तो इस पर राष्ट्रीय अध्यक्ष कार्य कर रहे हैं। अब देखना दिलचस्प होगा कि जो लोजपा की तरफ से आयोजन किए जा रहे हैं वो कितना सफल होता है। फिलहाल Dinman Times को आप सब्सक्राइब करें, आप अगर फेसबुक पे देख रहे हैं तो लाइक करें और ट्विटर पे देख रहे हैं तो फॉलो करें।